क्लिक करते ही कुछ ही देर में आपका सारा वीडियो रिकवर हो जाएगा। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं अपने मोबाइल से डिलीट पुराने से पुराने वीडियो को वापस कैसे लाते हैं। इसलिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आप आसानी से अपने मोबाइल से delete video को वापस ला सके। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हो सके तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, आपका बहुत बहुत मेहरबानी होगा। अपने delete video को वापस लाने के लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में फाइल रिकवरी फोटो रिकवरी लिखकर सर्च करना है। सर्च करते ही आपको यहाँ ये ऐप देखने को मिलेगा। आपको यहाँ से इस ऐप को इंस्टॉल करना है। आपको यहाँ सही नाम और लोगो देखकर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करते ही सबसे पहले आपको यहाँ अपने लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। आप चाहे तो यहाँ से किसी भी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल हम डिफॉल्ट लैंग्वेज ही रखना चाहते हैं तो हम ऊपर राइट मार्क पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ नीचे स्टार्ट पर क्लिक करना है। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से परमिशन को अलाउ करना है। उसके बाद आपको यहाँ कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ वीडियो का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपको यहाँ नीचे परमिशन को अलाउ करना है। अलाउ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से परमिशन दे देना है। परमिशन देने के बाद आपको यहाँ अपने स्क्रीन पर टाइप करना है। टाइप करते ही ये आपके delete video को स्कैनिंग करना शुरू कर देगा और कुछ ही देर में आपके मोबाइल से डिलीट सारा वीडियो को डिटेक्ट कर लेगा। और उसके बाद आपको यहाँ अपने मोबाइल से सारा डिलीट हुआ वीडियो देखने को मिलेगा। और ये सारा वीडियो जिस फाइल से डिलीट हुआ होगा आपको यहाँ वो फाइल भी देखने को मिलेगा। आप यहाँ से किसी भी वीडियो को रिकवर कर सकते हैं। रिकवर करने के लिए जिस भी फाइल से आप अपने वीडियो को रिकवर करना चाहते हैं सिंपल आपको उस फाइल को सिलेक्ट करना है। फाइल को सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने उस फाइल का सारा वीडियो देखने को मिलेगा। अब आप चाहे तो यहाँ से एक एक वीडियो करके रिकवर कर सकते हैं। जिस वीडियो को आप रिकवर करना चाहते हैं सिंपल आपको उस वीडियो पर क्लिक करना है। वीडियो पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको रिकवर का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका वो वीडियो रिकवर हो जाएगा और आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। बट अगर आप चाहते हैं एक ही बार में अपने फाइल के सारे वीडियो को रिकवर करें तो आपको यहाँ इस सिलेक्ट पर टाइप करना है। सिलेक्ट पर टाइप करते ही उस फाइल का सारा वीडियो सिलेक्ट हो जाएगा। इसी तरह से आप इस सिलेक्ट पर टाइप करके सभी वीडियो को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको ऊपर रिकवर का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही कुछ ही देर में आपका सारा वीडियो रिकवर हो जाएगा और आपके गैलरी में सेव हो जाएगा।